Good morning everyone, this is Sneha Nishad and welcome to Engineer Study Circle. Already हम लोग 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs पढ़ चुके हैं, जो कि exam में आने के चांसेस थे। उस हम लोगों ने पूरा 21 का जितना भी ओवरऑल जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो सब डिस्कस किए हुए हैं। जैसा कि आपको पता है कि अभी हम लोगों का यहाँ पे मई कंप्लीट नहीं हुआ है, that's why I am starting the current affairs from April. ठीक है, अप्रैल से स्टार्ट करेंगे, अप्रैल करेंगे, मार्च करेंगे, फरवरी होगा, जनवरी होगा एंड आफ्टर that मई और जून का करेंगे, जिसके अकॉर्डिंगली, अ, फिर टाइमली करते जाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए, अ, टाइम को बचाते हुए, टाइम ना वेस्ट करते हुए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में दूधवाणी नामक एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन किया है? तो उन्होंने कहाँ पे किया है? गुजरात में किया है। आगे बढ़ जाते हैं, आपको इसका पीडीएफ भी हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा। तो जिन बच्चों ने Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है तो डिस्क्रिप्शन से लिंक पे क्लिक करके वो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा किसान भागीदारी प्राथमिक हमारी अभियान, ठीक है, क्या है हमारा किसान भागीदारी प्राथमिक हमारी, ठीक है, तो ये है अभियान की शुरुआत की गई है। तो किस मंत्रालय द्वारा की गई है? कृषि एवं किसान मंत्रालय द्वारा की गई। किसके द्वारा? कृषि एवं किसान मंत्रालय द्वारा। मंत्रालय के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? मंत्री हैं वहाँ पे नरेंद्र सिंह तोमर है। कौन है वो? ये साथ में याद रखिएगा, वो कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में प्रसार भारती ने किस देश के पब्लिक ब्रॉडकास्ट के लिए साथ एक समझौते ज्ञापन पर साइन किया है? ठीक है, तो किसके साथ में किया है? प्रसार भारती ने अर्जेंटीना के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आदित्य बिरला कैपिटल के अगले मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए हैं, तो विशाखा मूल्य हैं, इनको नियुक्त किया गया है। इटली में हाल ही में आयोजित F one Emilia Romagna Grand Prix 2022 का खिताब मैक्स वर्स्टापेन ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने चैंपियन ऑफ द अर्थ की उपाधि किसे दी है? तो डेविड एटनब्रो को क्या मिली है? चैंपियन ऑफ द अर्थ की उपाधि दी गई है। हाल ही में पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री के रूप में किसने भाग लिया है? तो भारत ने लिया है। हाल ही में साल 2022 के लिए किसे यूनेस्को वर्ल्ड बुक कैपिटल नामित किया गया है? तो ग्वाडलजारा को क्या किया गया है? यूनेस्को की वर्ल्ड बुक कैपिटल में, अ, दर्ज किया गया है। हाल ही में बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 की शुरुआत कहाँ हुई है? तो मनीला में इसकी शुरुआत हुई है। हाल ही में किस राज्य का जामताड़ा जिला हर गांव में पुस्तकालय वाला पहला जिला बन गया है? तो ये कहाँ का है? झारखंड का एक जामताड़ा जिला है, वहाँ के हर एक गांव में पुस्तकालय बना दिया गया है।
हाल ही में एलान मस्क ने ट्विटर को कितने अरब डॉलर में खरीदा है? उन्होंने चार अरब डॉलर में खरीदा है। हाल ही में दिल्ली सरकार ने किस राज्य के साथ में ज्ञान साझाकरण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो जापान, पंजाब के साथ में किया है। हाल ही में the Sikh history of India East India Company पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो नवीन पटनायक ने किया है। किसने किया बच्चों? नवीन पटनायक ने। आगे मूव करते हैं। हाल ही में डिजिटल टिकट प्रणाली लैस बस सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? महाराष्ट्र। वहाँ पे अब क्या है, टिकट बस सेवा वहाँ पे नहीं रहेगी। हाल ही में किस राज्य ने 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाने की घोषणा की है? तो किसने की है? तमिलनाडु ने। हाल ही में किसे Indo American chamber of commerce द्वारा सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर बीना मोदी हैं, इन्हें Indo American chamber of commerce के द्वारा सम्मानित किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीस हज़ार करोड़ रुपए की परियोजना शुरू की है, तो वो परियोजना कहाँ पे शुरू की गई है? जम्मू कश्मीर में शुरू की गई है। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश ने रूस तथा सीरिया के बीच इसी रूसी के बीच रूसी नागरिक और सैन्य उड़ानों के लिए अपना हवाई क्षेत्र बंद कर दिया है? तो किसने बंद कर दिया है? तुर्की यानी कि टर्की ने। हाल ही में किसने निवेशकों को आकर्षित करने के लिए नई औद्योगिक योजना का अनावरण किया है? तो किसने किया है? त्रिपुरा ने। हाल ही में किसे यूनिसेफ के युवा बोर्ड के सह अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो अश्विन यार्डी को चुना गया है। हाल ही में किसे डिजिट इंश्योरेंस की नई एमडी और सीईओ चुना गया है? तो जसलीन कोहली हैं, इनको डिजिट इंश्योरेंस की नई एमडी और सीईओ को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पोस्को ने शोध के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो आईआईटी दिल्ली के साथ में। हाल ही में दीपक पुनिया ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। कौन सा रजत मतलब कि सिल्वर पदक जीता है उन्होंने। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कहाँ 1971 के युद्ध के दिग्गजों को सम्मानित किया है? तो असम में उन्होंने क्या किया है? राजनाथ सिंह ने जो 1971 युद्ध के दिग्गज थे उनको सम्मानित किया है। हाल ही में कहाँ डेफ कनेक्ट 2.0 का आयोजन किया गया है? तो ये नई दिल्ली में किया गया है। हाल ही में आदित्य बिरला कैपिटल ने किसे अगला सीईओ नियुक्त किया है? तो विशाखा मुले को आदित्य बिरला ने अपना नया सीईओ नियुक्त किया है। हाल ही में कौन सा देश चार संयुक्त राष्ट्र इकोसोक इकोसोक निकायों के लिए चुना गया है? तो कौन सा चुना गया है? अपना देश भारत चुना गया है। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में आरबीआई ने किस पर सत्रह लाख रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? तो आपका मणप्पुरम फाइनेंस में क्या लगाया है? सत्रह लाख रुपए मौद्रिक का जुर्माना लगाया। हाल ही में किसने कचरे को ऊर्जा में बदलने के लिए दिल्ली जल बोर्ड के साथ करार किया है? तो एनटीपीसी ने किया है। हाल ही में भारतीय तट रक्षक बल में नया जहाज ऊर्जा प्रवाह कहाँ शामिल किया गया है? तो भरूच में किया गया है। हाल ही में सरकार ने 2022-23 के लिए कितने मीट्रिक टन खाद्यान्न उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो 328 मीट्रिक टन का क्या रखा है? लक्ष्य रखा है। आगे देखते हैं, हाल ही में कौन वैश्विक महामारी कोष स्थापित करने के लिए सहमत हुआ है? तो जी ट्वेंटी क्या हुआ है? शामिल हुआ है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में धनलक्ष्मी बैंक ने कर संग्रह के लिए सीबीआईसी और किसके साथ समझौता किया है? तो सीबीआईसी सीबीडीटी के साथ समझौता किया है। हाल ही में दिल्ली के नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो नरेश कुमार दिल्ली के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में तीन दिवसीय स्मार्ट सिटीज स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो सूरत में हुआ है। हाल ही में विनाशकारी उपग्रह पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? अमेरिका बन गया है। ये विनाशकारी उपग्रह पर क्या करेगा? अब प्रतिबंध लगा देगा। हाल ही में यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया है तो राघव चड्ढा को यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। हाल ही में सैन्य अभियान का पहला महादेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो मनोज कुमार कटियार को। हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी electric electric three wheeler factory कहाँ लगेगी? तो तेलंगाना में आपकी इलेक्ट्रिक थ्री जो व्हीलर होगी वो फैक्ट्री तेलंगाना में लगाई जाएगी। और हाल ही में भारत के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं? तो अजय कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे राष्ट्रीय अल्पसंख्यक अध्यक्ष के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इकबाल सिंह लालपुरा को। हाल ही में किस देश ने परमाणु सक्षम मिसाइल सरमत का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो किसने किया है? रूस ने किया है। हाल ही में किसने स्मृति हांडा को मुख्य समाधान अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? तो भारत पे ने स्मृति हांडा को मुख्य समाज संसाधन अधिकारी के रूप में क्या किया है? नियुक्त किया है। हाल ही में ई किताब कोष को कहाँ लॉन्च किया गया है? जम्मू कश्मीर को ई किताब कोष को लॉन्च किया गया है। हाल ही में जारी Hurun global health care rich list 2022 में किसे पहला स्थान मिला है? तो साइरस एस पूनावाला को क्या मिला है? फर्स्ट स्थान मिला है। हाल ही में गुरुजी स्टूडेंट क्रिकेट कार्ड योजना कहाँ शुरू की गई है? तो झारखंड में गुरुजी स्टूडेंट कार्ड योजना शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हाल ही में डिजिटल इंश्योरेंस की नई एमडी और सीईओ कौन बनी है? तो जसलीन कोहली बनी है। कौन बनी है? जसलीन कोहली बनी है। हाल ही में इनविक्टस गेम्स 2022 की मेज़बानी कौन करेगा? नीदरलैंड करेगा। हाल ही में कर्नाटक में निर्माणाधिकार शिवमोगा हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो बी एस येदियुरप्पा हैं, उनके नाम पर कर्नाटक का जो निर्माण जिसका कार्य भी चल रहा है शिवमोगा हवाई अड्डा, उसका नाम अब किस पे रखा गया है? बी एस येदियुरप्पा पे। हाल ही में भारतीय वायुसेना ने सुखोई लड़ाकू विमान से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो ब्रह्मोस से किया है। हाल ही में किसने पाइजल पिल नामक योजना शुरू की है? तो ट्विटर ने पाइजल पिल नामक योजना शुरू की है। हाल ही में कहाँ शिक्षा गीत इरादा कर लिया हमने रिलीज हुआ है? तो दिल्ली में ये शिक्षा गीत है इरादा कर लिया हमने, ये दिल्ली में रिलीज हुआ है, यानी कि वहाँ पे अब स्कूलों में इसको सुनाया जाएगा या चलाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में रूट सर्वर प्राप्त करने वाले देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो राजस्थान बना है। हाल ही में किसे ऑन ओ एन जी सी ने निदेशक और सी एफ ओ नियुक्त किया है? तो पोमिला जसपाल को किया है। हाल ही में सीनियर एशिया कुश्ती चैंपियनशिप कहाँ शुरू हुई है? तो मंगोलिया में सीनियर एशिया कुश्ती चैंपियनशिप शुरू की गई है। हाल ही में भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का अनावरण कहाँ किया गया है? तो गांधीनगर में पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का अनावरण किया गया है। हाल ही में किस टेक कंपनी ने switch to Android app launch किया है? तो गूगल ने switch to Android app launch किया है। हाल ही में नववर्ष उत्सव पोइला बैशाख कहाँ मनाया गया है? तो ये त्यौहार है जो बांग्लादेश में मनाया जाता है। हाल ही में इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप किसने जीती है? तो तमिलनाडु ने इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप जीती है। हाल ही में हुनर हाट का चालीसवां संस्करण कहाँ पे किया गया है? मुंबई में। जो इसके पहले हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? वो उत्तर प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो प्रभात पटनायक हैं, उन्हें उन्हें मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने हनुमान जी का 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया है? गुजरात में किया है। नेपच्यून मिसाइल सिस्टम किस देश से संबंधित है? ये यूक्रेन से संबंधित है। हाल ही में किस देश ने आयरन बीमा का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो किसने किया है? इसराइल ने किया है। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री आठ दिवसीय भारत की यात्रा पर आए हैं? तो वो कौन से थे? मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं।
हाल ही में रचना सचदेवा को किस देश में भारत का राजदूत बनाया गया है? तो वो माली में बनाया गया है। हाल ही में आई वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में गरीबी में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? तो twenty twelve point three percent की क्या आई है? गिरावट आई है। हाल ही में माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बन गया है। ये वन लाइनर क्वेश्चन हैं जिसको आपको लर्न करने में ईजी रहेगा। हाल ही में पूर्वोत्तर का सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराया जाएगा? तो ये आपका मणिपुर में फहराया जाएगा। कहाँ पे? आपका मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी ने W H O global centre for traditional medicine की आधारशिला कहाँ रखी है? तो गुजरात में रखी है। हाल ही में किस देश ने भारत से कृषि उत्पाद, कृषि आयात को निलंबित किया है? तो इंडोनेशिया से। हाल ही में भारतीय विज्ञापन मानक परिषद की नई सीईओ कौन बनी है? तो मनीषा कपूर ये भारतीय विज्ञापन मानक परिषद की नई सीईओ बनी है। हाल ही में भारत का पहला स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो उड़ीसा में किया जाएगा। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 2023 पुरुष विश्व कप के लोगों का अनावरण किया है? तो उड़ीसा के। हाल ही में रचना सचदेवा को यह भी हम लोग ने पढ़ा है, इसका आंसर क्या है? माली है। हाल ही में रेणु कनाडा रेणु कर्नाट को किस बैंक के बोर्ड निदेशक के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? तो H D F C bank के बोर्ड निदेशक के रूप में रेणु कर्नाट को फिर से क्या कर दिया गया है? नियुक्त किया है। हाल ही में किसने देश के छात्रों को एक साथ दो डिग्री देने की अनुमति दी है? तो यूजीसी ने एक साथ दो डिग्री देने की अनुमति दे दी है। हाल ही में किस देश ने घोषणा की है कि वह अपने पूरे इक्यावन अरब डॉलर के विदेशी कर्ज को चुका पाने में असमर्थ है? तो कौन सा देश है? श्रीलंका है। हाल ही में किस बैंक ने आपको डिजिटल सी एक्स अवार्ड 2022 से सम्मानित किया है? तो इनसाइट्स बैंक से किया है। आगे देखते हैं, हाल ही में एनएचपीसी कहाँ हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगी? तो वो हिमाचल प्रदेश में करेगी। हाल ही में डी डॉट पोर्टल को किस मंत्रालय ने विकसित किया है? तो सड़क एवं परिवहन मंत्रालय ने किया है। किसने किया है? सड़क और परिवहन मंत्रालय ने। और इसके जो मंत्री हैं वहाँ के, तो वो कौन है? नितिन गडकरी। कौन है बच्चों? नितिन गडकरी। ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राजा परवेज अशरफ किस देश की नेशनल असेंबली के नए अध्यक्ष बने हैं? तो पाकिस्तान के नए असेंबली के अध्यक्ष बने हैं कौन? राजा परवेज अशरफ। हाल ही में कौन सा देश स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? तो कौन करेगा? भारत करेगा। हाल ही में किस राज्य ने प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री ने 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप के लोगों का अनावरण किया है? तो किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री ने किया है। हाल ही में बीसवीं भारत फ्रांस संयुक्त स्टाफ वार्ता कहाँ संपन्न हुई है? तो पेरिस में हुई है।
हाल ही में टाटा डिजिटल के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो एन चंद्रशेखरन ने। हाल ही में the boy who wrote who wrote a constitution नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो राजेश तलवार ने लिखी है। The boy who wrote who wrote a constitution. Next question, हाल ही में किस देश ने भारत को गेहूँ आपूर्ति के रूप में मंजूरी दी है? तो मिस्र ने की है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने हिम प्रहरी योजना को शुरू करने की घोषणा की है? तो उत्तराखंड ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री संग्रहालय के लिए आधिकारिक डिजिटल भुगतान भागीदारी कौन करेगा? पेटीएम करेगा। हाल ही में एफआईएच जूनियर हॉकी महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? नीदरलैंड ने जीता है। हाल ही में भारत के जी ट्वेंटी के मुख्य सचिव कौन बने हैं? तो हर्षवर्धन श्रृंगला हैं, वो भारत के जी ट्वेंटी के मुख्य सचिव बने हैं। हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? रोहित शर्मा बने हैं। हाल ही में छः क्रिकेट विश्व कप खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? मिताली राज बनी है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? तो मुख्य कोच एंड्रयू मैकडोनल्ड्स बने हैं। हाल ही में I I S S I I S के अध्ययन के अनुसार किस नदी में माइक्रोप्लास्टिक मिला है? तो कावेरी नदी में माइक्रोप्लास्टिक मिला है। हाल ही में राष्ट्रीय राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे दोबारा नियुक्त किया गया है? तो इकबाल सिंह लालपुरा को फिर से नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस राज्य ने दीमा हसाओ जिले में महापाषाण काल के पत्थर के घड़े मिले हैं? तो आसाम में मिले हैं। कौन सा देश 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी करेगा? तो ऑस्ट्रेलिया करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है हमारा। हाल ही में आईपीएल के इतिहास में सबसे तेज सौ छक्के लगाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए? हार्दिक पांड्या। हाल ही में भारत के जी ट्वेंटी मुख्य सचिव ये अभी हम लोगों ने पढ़ा कौन है? हर्षवर्धन श्रृंगला है। हाल ही में पहला खेलो इंडिया नेशनल रैंकिंग महिला तीरंदाजी टूर्नामेंट कहाँ खान आयोजित हुआ है? तो कहाँ पे? झारखंड में। हाल ही में लॉयड ने पूर्वी भारतीय बाजारों के लिए किए किसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो सौरभ गांगुली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने फसल बीमा से संबंधित शिकायत के लिए पोर्टल लॉन्च किया है? तो हरियाणा ने। हाल ही में एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ने 2021 का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कौन सा घोषित किया गया है? अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये 2021 का सबसे ज़्यादा बिजी रहने वाला एयरपोर्ट है। हाल ही में कहाँ जल निगरानी मोबाइल ऐप यूज किया, बनाए, निगरानी में लॉन्च किया गया, वो कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में है, जल निगरानी ऐप है। हाल ही में वह पहला देश कौन सा है जिसने जंगली जानवरों को, को कानूनी अधिकार दिया है? तो इक्वाडोर है। हाल ही में शहबाज शरीफ किस देश के तेईसवें प्रधानमंत्री बने हैं? तो वो पाकिस्तान के बने हैं।
ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली पाकिस्तानी महिला गायक कौन बनी है? आरुज आफ्ताब। हाल ही में किस हाल ही में किस राज्य के सीएम में पेरियार मेमोरियल सम समथुवपुरम का उद्घाटन किया है? तो कहाँ पे? तमिलनाडु में। हाल ही में किसे छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया है? नीलमणि फूकन ने। हाल ही में जेएसडब्ल्यू उत्कल स्टील को किस राज्य में ग्रीन फील्ड प्लांट के लिए पर्यावरणीय मंजूरी मिली है? तो उड़ीसा के लिए। वह कौन सा राज्य है जिसने मिशन इंद्रधनुष में पहला स्थान हासिल किया है? तो किसने किया है? उड़ीसा ने। हाल ही में डीआरडीओ टैंक रोधी निर्देशक मिसाइल हेलिना का सफल परीक्षण किया है तो कहाँ पे किया है इन्होंने? राजस्थान में। हाल ही में किस देश ने शाहीन थ्री मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? कहाँ पे किया है? पाकिस्तान में। हाल ही में उदय ने तकनीकी सहायक सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसरो के साथ में समझौता किया। हाल ही में किसने प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार जीता है? तो अमर मित्रा है, इनको प्रतिष्ठित हेनरी ओ पुरस्कार दिया गया है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो किसने किया है? उत्तराखंड ने किया है। किस राज्य सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन को 1200 से बढ़ाकर 1400 रुपये कर दिया है? तो उत्तराखंड राज्य सरकार ने कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एक स्टेशन एक उत्पाद पहल शुरू की है? तो दक्षिण मध्य रेलवे स्टेशन ने किया है। हाल ही में नीति आयोग के राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो गुजरात शीर्ष पर रहा है। हाल ही में थाईलैंड ओपन बॉक्सिंग टूर्नामेंट 2022 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने टोटल 10 पदक जीते हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना के एयर क्रू के पहले बैच ने किया है, ठीक है, तो किसने किया है? यूएस ने किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किसने नवाचार को बढ़ावा देने के लिए आइडियाथॉन मंथन का अनावरण किया है? तो सेबी ने किया है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र उच्च स्तरीय विशेष विशेषज्ञ समूह में किसे नियुक्त किया गया है? तो doctor Arun Arunabha Ghosh. I hope आपको ये सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। आज हम लोग ने 125 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं जो कि आपके अप्रैल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ठीक है। इसका जो सेकंड पार्ट रहेगा उसमें बाकी के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस कर लेंगे। एक मंथ का हम लोग यहाँ पे दो सेट देखेंगे, आपका फर्स्ट पार्ट रहेगा और सेकंड पार्ट रहेगा, क्योंकि आपको पता है मंथली का अगर current affairs उठाएंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं, इसलिए हम लोग उसको टू वीडियोज़ में डिस्कस करेंगे। अगर आपको सेक्शन समझ में आता है और पसंद आता है तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। कमेंट ज़रूर करके बताइए कि आपको सेक्शन कैसा लगा। Thanks for watching and keep learning.